हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अब हम एनालिसिस करेंगे BANKNIFTY का। सबसे पहले हम लॉजिक समझेंगे, क्योंकि लॉजिक आपको काफ़ी पसंद आ रहे हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसे भी हम समय-समय पर डिस्कस करते रहेंगे। उसके बाद हम पूरे मोमेंटम को समझेंगे कि कल के लिए हमारी क्या-क्या स्ट्रेटजीज हो सकती है, किसके अकॉर्डिंग हम प्रॉफिट बना सकते हैं, सारी चीज़ों को हम डिटेल में समझेंगे। लॉजिक की बात करें, यहाँ पे मैं फि-, 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा चुका हूँ। अगर 5 मिनट का टाइम फ्रेम लगा दे, इसका मतलब यहाँ पे बहुत सारे लॉजिक आने वाले हैं। अ, मुझे एप्लीकेशन में एक ट्रेड करते टाइम एक कमेंट आया कि 2 बार स्टॉप लॉस हिट हुए हैं। दोस्त, स्टॉप लॉस जरूर हिट हुआ है, लेकिन 2 बार नहीं हुआ, सिर्फ पहली बार हुआ है। रीजन मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे जो 13 का डे लो है, मार्केट ने अगले वाली कैंडल पे आपको इसका ब्रेकडाउन दिया, पहले वाली कैंडल पे आपको ब्रेकडाउन नहीं मिला, अगले वाली कैंडल पे आपको ब्रेकडाउन मिला। अगर रियल में समझोगे, अगर आप कोर्स को ध्यान से देखते हो तो असलियत में एक भी स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ है। लेकिन फिर भी अगर किसी ने इस पे ट्रेड ले ली होगी तो ग्रीन वाली कैंडल अगर इससे नीचे निकलती तब आपकी प्रॉपर एंट्री बनती है। मैंने आपको पहले भी समझाया था कि मान लो ये हमारा होगा प्रीवियस डे लो, मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया तो यहाँ पे हमें रेडी होने वाला है। जैसे ही मार्केट उससे नीचे निकलता है तो आपको उसमें एंट्री ले लेनी है। पहली बात तो मार्केट यहाँ से नीचे नहीं गया, लेकिन अगर किसी ने एंट्री ले भी ली, चलो कोई बात नहीं, उसका पहला SL हिट हो गया। ठीक है, यहाँ पे हमारी फेक ब्रेकआउट वाली थ्योरी काम कर रही है। दूसरा, आपको एंट्री कहाँ पे मिली, एंट्री फिर ध्यान से समझो, 2 एंट्री मार्केट ने फिर आपको दोबारा से दी है। कौन सी एंट्री, यहाँ पे देखो ये 13 का क्या है, ये प्रीवियस डे लो होगा। मार्केट ने यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल भी बनाया, उस ट्रायंगल का ब्रेकडाउन दिया, प्लस एक तो ट्रायंगल का आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, प्लस प्रीवियस डे लो का आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, क्लोजिंग नीचे मिल रही है और मार्केट उससे आपको नीचे जाता हुआ भी दिखाई दे रहा है। अगर किसी ने यहाँ पे भी एंट्री नहीं ली, अवॉइड कर दिया, तो दूसरी भी एंट्री मिल रही है। एंट्री कहां पे मिल रही है, 14 का जो ये हो गया, ये क्या है हमारा ट्रेडिंग डे लो। ध्यान से समझो, मैं प्रीवियस डे लो नहीं कह रहा हूं, प्रीवियस डे लो हमारा कहीं यहाँ पे है, ये है हमारा ट्रेडिंग डे लो, यानी कि जिस दिन हम ट्रेड कर रहे हैं उसी दिन का लो, और ये बन चुका है हमारा ट्रेडिंग डे हाई। क्योंकि अगर मार्केट इसका ब्रेकआउट देके ऊपर जाता तो यहाँ पे हमारी एक एंट्री क्रिएट होती, यहाँ पे मार्केट ने ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन दिया तो आपको यहाँ पे भी एंट्री बन रही है। सिचुएशन समझ में आई, जिस कैंडल ने ब्रेकडाउन दिया उसके हाई के ऊपर आपका स्टॉप लॉस लगना था, तो यहाँ पे भी आपका स्टॉप लॉस नहीं हिट हो रहा है, सीधे सीधे आपको बेहतरीन मोमेंटम मिला है, यानी कि आपको काफी अपॉर्चुनिटी मिली है। अगर एक बात और ध्यान रखो, कोई भी स्ट्रेटजी 100% परफेक्ट नहीं होती, ये मैंने आपको हमेशा बताया है। अगर आपका 1 से 2 बार स्टॉप लॉस हिट हो रहा हो तो उस दिन ट्रेडिंग नहीं करनी, बस मार्केट को ऑब्जर्व करते रहो। कोशिश मत करना कि जो आपका ये लॉस हो गया, जो आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, इस पैसे को आज ही रिकवर करने में लग जाओ और उस चक्कर में आप और ज्यादा लॉस करो, क्योंकि मल्टीपल आप ट्रेड करने की कोशिश करोगे आपको चार्जेस भी पे करने पड़ेंगे और बाकी भी यहाँ पे सिचुएशन आपको क्रिएट होती हुई दिखाई देगी। तो इन चीजों को आपको अवॉइड करना होता है।
नेक्स्ट डे ट्रेड करो, क्योंकि मार्केट कल भी खुलने वाला है, परसों भी खुलने वाला है, भाई एक महीने बाद भी खुलेगा, एक साल बाद भी खुलेगा, यानी कि मार्केट कहीं नहीं जाने वाला है। तो इसलिए कैपिटल को सुरक्षित रखो। अगर लॉस हो गया कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस हिट हो रहा है कोई बात नहीं, ये नॉर्मल होता है। क्योंकि मैं आपने बताया है मैंने आपको कि 50 टू 60 परसेंट भी अगर आपकी एक्यूरेसी है और आपको वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशो मिल रहा है, तब भी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। आइए कल के लिए हम स्ट्रेटेजी जानते हैं। उम्मीद है आपको लॉजिक पसंद आए होंगे। कमेंट करके बता देना मुझे कि ये वीडियो में इंक्लूड होने चाहिए कि नहीं चाहिए। ए, मुझे तो मतलब इंटरेस्टिंग लगते हैं, जो चीज़ें इंटरेस्टिंग लगती है मैं आपके साथ डिस्कस कर देता हूँ। फिलहाल यहाँ पे देखो हमारे चार पैटर्न है, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न और पैरेलल वाला पैटर्न। यहाँ पे हमें एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, ये वाला। ऊपर की तरफ आप देखेंगे, ऊपर की तरफ आपको एक रेजिस्टेंस लाइन दिखाई दे रही है जिसकी मार्केट ने रेस्पेक्ट की है एज ए रेजिस्टेंस। नीचे मार्केट सपोर्ट लेता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि ये सपोर्ट लाइन है। ऊपर एक ट्रेंड लाइन होगी जो कि रेजिस्टेंस लाइन है, नीचे भी एक ट्रेंड लाइन होगी जो कि हमारे लिए एक सपोर्ट लाइन है। और मार्केट इस रेंज में होता जा रहा है, जितना नैरो होता जाएगा हमारे लिए उतना फायदेमंद है, क्योंकि ब्रेकआउट मिलते ही बाइंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी, ब्रेकडाउन मिलते ही सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी। लेकिन फिर भी कुछ चीजों का हम ध्यान रखेंगे, इन चीजों को समझ लो। अब यहाँ पे आप देखेंगे एक रेड लाइन भी आपको दिखाई दे रही है, ये है 39,562। इस रेड लाइन का रोल क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बस अभी ये देख लो कि यहाँ पे आपको मल्टीपल रेजिस्टेंस देखने को मिल रही है। अब हमें किस तरीके से ट्रेड को प्लान करना है उससे पहले हम समझेंगे इस लो को और इस हाई को और जो 13 का डे लो है उसे भी समझेंगे। और ये चीज हमें कहां पे पता चलेगी, ये हमें वन डे के टाइम फ्रेम पे पता चलेगी। यहां पे ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको क्या सिचुएशन क्रिएट होती हुई नजर आ रही है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, अभी भी सपोर्ट लेवल पे खड़ा है। क्योंकि एक बात भी मैंने आपको समझाई हुई है, अगर आप वीडियो को फॉलो करते हैं, इसे हम क्या मानेंगे, सपोर्ट, इसे क्या मानेंगे, सपोर्ट। और अगर मार्केट नीचे जाके इस तरीके से जाता है तो इसे हम as a breakdown consider नहीं करेंगे, इसे भी हम एज ए सपोर्ट ही कंसिडर करेंगे। और वही सिचुएशन आज आपको देखने को मिली है, यानी कि पहले जो एक सपोर्ट जोन था, मार्केट नीचे आपको एक लोअर शैडो दिखाई देगी, दे रही होगी, तो इसका मतलब मार्केट अभी भी एक सपोर्ट लेवल पे खड़ा हुआ है। तो क्या हम यहां से सेलिंग प्लान करेंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर सावधानी के साथ करेंगे भी तो हाफ क्वांटिटी के साथ करेंगे। जो भी आप क्वांटिटी ट्रेड करते हो तो कम क्वांटिटी के साथ हम ट्रेड करेंगे। अब ये सिचुएशन क्रिएट क्या हुई, यहां से आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, क्या ये बाइंग की सिचुएशन क्रिएट हो रही है, यहां से लॉन्ग बाइंग कर ले? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा भी नहीं करना। रीजन मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूं। मार्केट गिरा, पहली वाली इस वाली कैंडल पे फोकस करो, ठीक है। फिर गैप डाउन ओपनिंग मिली, इस वाली कैंडल पे फोकस किया आपने, फिर आपको इससे भी बड़ी गिरावट मिली, इस वाली कैंडल को देखो, यानी कि लगातार मार्केट गिरता जा रहा है और ऐसे मार्केट कभी भी नहीं गिर सकता। क्या सिचुएशन क्रिएट होती है कि मार्केट या तो आके साइडवेज हो जाएगा, पहली पॉसिबिलिटी, या फिर अगर वो गिर रहा है तो वो थोड़ा ऊपर जाएगा फिर गिरेगा।
यानी कि वो सीधे सीधे कभी भी नहीं गिरेगा, या तो वो ये पॉसिबिलिटी को क्रिएट करेगा, साइडवेज हो जाएगा गिरता गिरता, या फिर कुछ वापस जाएगा, क्योंकि जो लोग सेलिंग कर रहे हैं वे अपनी प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए उन्हें बाई करना पड़ेगा। ये सिचुएशन क्रिएट हो रही है, यानी कि यहाँ पे मार्केट रुक रहा है, जो कि रुकना जरूरी भी था, इतना तो हमें समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे हम इस वाली पूरी कैंडल पे फोकस कर देंगे जो ये कैंडल बनी है। भाई अगर इससे मार्केट नीचे गया तो सेलिंग कंटिन्यू है, तो हम सेलिंग साइड ही अपॉर्चुनिटी ढूंढेंगे। फिर से ध्यान से समझो कि यहाँ पे मार्केट रुका है, ना तो यहाँ से कोई बाइंग सिग्नल दिया है, ना ही कोई सेलिंग सिग्नल दिया है, ना ही ये कोई सिग्नल मिला है कि मार्केट यहाँ पे रुक चुका है, कुछ भी सिग्नल नहीं मिला है। बस हमें ये पता है कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पे खड़ा हुआ है, एक रुका हुआ है। अब यहाँ से हम ये देखेंगे क्यों रुका हुआ है, रीजन वन ये साइडवेज होने के लिए, या फिर रीजन टू ये कुछ प्रॉफिट बुकिंग के लिए, कोई सा भी रीजन हो सकता है, हमें उससे कोई मतलब नहीं, हमें सिर्फ प्राइस एक्शन पे फॉलो करना है। हम पूरा फोकस इस वाली कैंडल पे कर देंगे। कहां पे हम देख रहे हैं कैंडल, वन डे के टाइम फ्रेम पे, यानी कि हम मार्केट का सिनेरियो देखने की कोशिश कर रहे हैं कि मार्केट किस डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है, उस पूरे सिनेरियो को हम यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे। तो यहाँ पे ये तो हमें समझ में आ गया कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पे खड़ा है, इससे नीचे जाएगा तो हम सेलिंग को प्लान करेंगे लंबे टाइम के लिए, अदरवाइज हम देखेंगे हाफ क्वांटिटी के साथ ट्रेड करेंगे। वापिस मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ले गया हूं। यहाँ पे हम क्या ऑब्जर्व करें, हमारा यहाँ पे ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न दिखाई दे रहा है, साथ में एक रेड लाइन भी है। रेड लाइन पे हमें मल्टीपल आज रेजिस्टेंस देखने को मिले हैं, यानी कि हमारे लिए ये भी एक इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। अगर फ्लैट ओपन होके पॉजिटिव मोमेंटम आता है, उस सिचुएशन पे हम चाहेंगे कि एक तो ये जो ये रेड वाली लाइन है यानी कि 39,562 की, हमें इसका भी ब्रेकआउट चाहिए, प्लस ऊपर जो एक रेजिस्टेंस लाइन है हमें इसका भी ब्रेकआउट चाहिए, दोनों का ब्रेकआउट चाहिए, तभी हम यहाँ पे बाइंग को प्लान करेंगे। और जो हमारे टारगेट होंगे, जहां से पहले मार्केट पे इस ट्रेंड लाइन पे रेजिस्टेंस ले चुका, वे आपके लिए टारगेट बन जाएंगे। अगर इसका ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे आप देखो ये आपका टारगेट बन जाएगा, यहाँ से आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है। इसका ब्रेकआउट मिला, ऊपर की तरफ आप देखेंगे ये आपका टारगेट बन जाएगा। इसका ब्रेकआउट मिला तो आप यहाँ पे देखेंगे ये वाला आपका टारगेट बन जाएगा। सीधे सीधे आपको एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी है, मैं आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, कुछ लोगों को इसका आइडिया नहीं होगा किस तरीके से की जाती है। यहाँ से आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन लोगे और यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे तो ये आपके टारगेट निकल के आ जाएंगे। सीधे सीधे आप यहाँ से अपने टारगेट को प्लान कर सकते हैं खुद से भी, मतलब ये आपका होमवर्क रहेगा, आपको ये जाके घर पे प्लान करना है थोड़ी, जिससे भी आप भी रिसर्च कर पाएंगे मार्केट में। ये सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट होती रहेगी। दूसरा हमें प्लान क्या करना है, अगर फ्लैट ओपन होकर मार्केट नेगेटिव मोमेंटम दिखाएगा, इस सिचुएशन पे हम ये ऑब्जर्व करेंगे जो नीचे एक ये सपोर्ट लाइन दिखा रही है, मार्केट इस सपोर्ट लाइन का भी ब्रेकडाउन दे। जब तक इसका ब्रेकडाउन नहीं देगा हम सेलिंग को प्लान नहीं करेंगे। यहाँ पे आपको ये सिचुएशन दिखाई दे रही है, इसके ब्रेकडाउन देने के बाद ही हम सेलिंग प्लान करेंगे और यहाँ पे भी हमारे टारगेट यही रह जाएंगे जहां जहां पे मार्केट ने सपोर्ट लिया है। पहला सपोर्ट यहाँ पे लिया है, यहाँ से एक आप हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो ये सपोर्ट लिया है, यहाँ से आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करोगे, इसका ब्रेकडाउन मिला तो जो 14 का डे लो है ये हमारे लिए सपोर्ट बन जाएगा। और अगर इसका भी ब्रेकडाउन दिया तो हमारे लिए प्रीवियस डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी आपको एक्टिवेट होती हुई दिखाई देगी। यहाँ पे सिचुएशन क्रिएट होती हुई आपको दिखाई देगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं, अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, उस सिचुएशन पे जो हम अपना पूरा फोकस कर देंगे पहले वाले स्विंग पे कर देंगे। देखो दोस्तों रूल तो ये भी कहता है, मैं यहाँ से इन सारी चीजों को रिमूव कर देता हूं जिससे कि आपको प्रॉपर आइडिया लग सके। रूल क्या कहता है हमारा, अगर मार्केट इस रेजिस्टेंस लाइन का भी ब्रेकआउट दे रहा है, पहला स्विंग तो हमारा ये बन चुका, इसका भी अगर ब्रेकआउट मिल जाए तो ज्यादा बेहतर रहेगा। तो हम पूरा फोकस कहां पे करेंगे, हम पूरा फोकस यहां पे कर देंगे 39,659 पे कि इसके आसपास मार्केट किस तरीके से मोमेंटम दिखा रहा है। तो हम यहाँ पे दो केस डिस्कस करेंगे। पहले वाला केस, मार्केट इसी के आसपास गैप अप ओपन हो रहा है, इससे थोड़ा बहुत ऊपर हो सकता है, इस लेवल पे हो सकता है, इस लेवल से नीचे हो सकता है। और यहां से अगर आपको मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो हम सेलिंग प्लान नहीं करेंगे। क्यों प्लान नहीं करेंगे? दो लॉजिक है यहाँ पे। एक तो यहाँ पे हमारे लिए रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है, अगर रेजिस्टेंस जोन है, ब्रेकआउट मिलता है तो सपोर्ट की तरह एक्ट करता है, ये हम जानते हैं। जितना मजबूत ये रेजिस्टेंस रहेगा उतना ही मजबूत ये हमारे लिए सपोर्ट हो जाएगा, ये सिचुएशन क्रिएट रहेगी। दूसरा लॉजिक क्या होगा, यहाँ पे हमारा डे क्लोजिंग है, डे क्लोजिंग है तो ये हमारे लिए डे क्लोजिंग भी रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, तो इसलिए हम सेलिंग प्लान नहीं करेंगे। सेलिंग प्लान कब करेंगे, जब मार्केट डे क्लोजिंग से नीचे चला जाएगा तब हम सेलिंग प्लान करेंगे, सेलिंग को अवॉइड करेंगे। लेकिन अगर यहाँ पे आपको हैमर मिल जाए या पिन बार बुलिश कैंडल मिल जाए तो आप बाइंग प्लान कर सकते हैं, ऊपर की तरफ आपके वही टारगेट रहेंगे जो मैंने बताए हुए। अगर ज्यादा बड़ी आपको गैप अप ओपनिंग मिली तो हम पूरा फोकस कर देंगे 40,000 पे कि 40,000 से मार्केट कितनी दूर है। अगर इसी के आसपास है तो बाइंग को एकदम अवॉइड कर देंगे क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा। लेकिन अगर यहाँ पे आपको बियरिश कैंडल दिखाई देती है तो यहाँ पे गैप फिलिंग वाली थ्योरी आपके लिए काम कर सकती है, तो यहाँ से आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। अब यहाँ पे हम दूसरा डिस्कशन करेंगे, अगर गैप डाउन ओपनिंग मिलती है उस सिचुएशन पे हम अपना पूरा फोकस कर देंगे डे लो के पास। पहला केस डिस्कस करेंगे, अगर डे लो पे आपको गैप डाउन ओपनिंग मिले, इससे थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे आपको गैप डाउन ओपनिंग मिल रही है, तो उस सिचुएशन पे हम ये देखेंगे कि अगर यहाँ पे हैमर मिल जाए या पिन बार बुलिश कैंडल मिल जाए तो बाइंग अपॉर्चुनिटीज में मिल सकती है। टारगेट रहेगा डे क्लोजिंग तक या उससे पहला जो आपका टारगेट बनेगा इसी सपोर्ट लाइन तक, क्योंकि ये एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है, ब्रेकडाउन मिलते ही तो आपके लिए रेजिस्टेंस बन जाएगा, तो पहला टारगेट आपका ये रहेगा, इसका ब्रेकआउट मिल गया तो डे क्लोजिंग आपका दूसरा टारगेट हो जाएगा। लेकिन अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है तो यहाँ पे हम सेलिंग भी प्लान कर सकते हैं। उसके पीछे के लॉजिक क्या होंगे, एक तो मैंने आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे दिखाया कि आपको इस तरह की कैंडल दिखाई दे रही है, यानी कि मार्केट रुकने की कोशिश कर रहा है, तो इससे नीचे मार्केट जा रहा है, पहला लॉजिक। दूसरा लॉजिक, मार्केट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल का ब्रेकडाउन कर रहा है। तीसरा logic, market previous day low का ब्रेकडाउन कर रहा है। चौथा लॉजिक, जो हमारा ये वाला पैटर्न बन रहा है, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न बन रहा है, मार्केट इसका भी ब्रेकडाउन कर रहा है, तो यहां से हमें सीधे सीधे अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी।
क्लियर हो गया सब कुछ। तो दोस्तों अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहाँ पे आप देखेंगे अगर BANKNIFTY में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 39,668 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 39,903 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं, ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन होगा ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन होगा। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 40,059 पे समझ में आ रहा है, लेकिन आपको करना क्या है, अगर 40,000 के पास भी मार्केट जाने लगे तो आपको अपनी प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देनी है, क्योंकि एक ये राउंड लेवल है तो यहाँ से आपको एक रेजिस्टेंस भी फेस करने को मिल सकता है। सिचुएशन समझ में आई? अगर BANKNIFTY में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे हम देखेंगे पहला जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है 39,139 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 38,663 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 38,525 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, लॉजिक समझ में आ रहे हैं कि नहीं, लॉजिक को वीडियो में इंक्लूड करना चाहिए कि नहीं, वो भी चीजें आप बता सकते हैं। नए हो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.